असलाम लेकूम, वेलकम टू हेल्दी फूड्स, इट हेल्दी, लिभ हेल्दी, कैसे आप सब उमीद करती हैं, खेरियत से होगे, आज मैं आपके लिए एरानी चिकन कड़ाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो के बहुत ही एजी, घर में आप इसको बना सकते हैं, तम मसारों स बेज प्लना से तयार होती है, जिसके लिए मैंने वाफ की दी लिया है चिकन, लेक पीस पे लगाए हैं, मैंने कट, ताके मसाला इसमें अच्छे तरीके से जजब हो जब हो जब हो जब हो जए और इसल्दी से गल जब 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 जब, तीन से चार मेरे पास हैं टमाटर, औ अब मैं डाल दूगी चिकन, मैं तर दूगी मिजियम, और इसको जब तक इसका चेंज नहीं होता, सब तक मैं इसको करूगी प्राइए अब मैं डालूँगी अधिलक लेसन, बन टेबल सूँट, मोटा मोटा मैंने इसको खूटा है और इसमें डालूँगी मैं 1-2-3 पून जाएगा जीरा, गूंते हुए मैं इसमें जीरा और 1-2-3 पून मेरे पाद है नमक, यह दोर रच डाल दूगी गूंते हुए और इसको मजीद 2-3 मिनट जो है वह में इसकी अच्छे प्रीके से बुनाई करोंगी एरानी कराई आप घर में बनाएं, होटल रेस्पॉन्स को घूल जाएं सिसम हो गया हमारा प्राइ, अब दूगोंता केश, और जीरा और नमक नमक मेरे पहले इसलिए डाला है, तके बोटियों को जो है अच्छे प्रीके से नमक लग ज़ए, बहुत भी इसलिए जबज़श पीश प्रीश पाते हैं अब एक मेरे पास है दाशिवी कतीश वह दालूँगी और दो मेरे पास है लॉंग, यह मैं डाल दूगी मिश्क करेंगी इसको, और मैं इसमें डालूँगी 2-3 कटीवी प्याज, तो कि अम्मोमन ज्यादा कराई होना जो है वो, प्याज नहीं जलते, तो कि यह एरानी कराई है, इसलिए इसमें प्याज यूज होंगे और डाल दूगी साथ इसमें में तमाचर, इनको करेंगी मिश्क, और आनी कराई में प्याज गलते हैं, बाकि कुछी भी कराई में प्याज नहीं गलते क्लेम मेरी मीजियम है, अब क्लेम करूँगी मैं लोग और ढटन ढटके इसको 5-7 मिन रटनगी तक के तमाचर का पानी भी निकल जे, चिकन गल जे और तमाचर और प्याज हमारे जिन्या वो नरम हो जाए, अच्छे तो अब मैं इसमें डालोंगी, अब मैं इसमें डालोंगी, हाफ टी स्पून धनिया पाउदर, मिक्स करूँगी, प्लेम करूँगी मैं मीडियम, और अब मैं इसमें डालोंगी, हाफ टी स्पून धनिया पाउदर, साथ साथ हमने इसकी गुनाई भी करते हैं, बहुत ही जबरदस्ट, बहुत ही मज़ेदार कुश्भू आ रही है इसकी, अब मैं इसमें डालोंगी, हाफ टेबल स्पून मेरे पास है, पुटी लाल मिर्च, रड चिली फ्लेक्स को कहते हैं, पुटी लाल मिर्च हमने डाल दी है, इसमें हमारी एरामी कढ़ाई में लिच पाउदर नहीं दलेगा, रड चिली पाउदर हमने इसमें नहीं डालना, पुटी लाल मिर्च इसमें हम यूज करेंगे, इसको भून होगी मैं तीन से चार मिनट, साथ इसका ओल जो है वो चिकन, छोड दे अपना ओल, दो से तीन मिनट इसको अच्छे तरीके से भून देंगे, इसको मैंने च्छे तरीके से भून दिया है, ओल स्वेट होगया है चारे करफ, कड़ाई में, अब मैं इसमें से जो दार्चीनी का पीस है वो मैं निकाल लूँगी, क्योंकि हमने इसका तेज कलाना होता है, प्रदी तो खुप है हमारी ये एरानी कड़ाई, अब मैं इसमें तीन दाल दूँगी हरी मिर्चे, डंडियों के साथ, डंडियां बहुत खुप्तुरत लगती है, ये देखें, रेस्टरॉंट जैसी एरानी चिकन कड़ाई हमारी रेडी है, आप तो अब होटेल या रेस्टरॉंट जाने की ज़रूरत नहीं, जैसे के लॉकडाउन चल रहा है, आप घर में बनाएं, सेफ रहें, घर पे रहें, अपने हाथों से खाना बनाएं, और मज़े मज़े से खाएं, अब फ्लेम मैं करूंगी और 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 करते हुए ही इसमें मैं एक लेमन का जूस डालूंगी, बिल्कुल आपने एंड पर डालना है, जब आप फ्लेम करेंगे और, पहले आप लोगोंने नहीं डालना, इसके मैं बीच निकाल दूँगी, चाने जी, इसको मैं करूंगी मिक्स, ताकि हमारा लेमन का टेस्ट, और सारी कढ़ाई में आ जाए, और अब मैं इसकी करूंगी गार्णिश, डालूंगी इसके ओपर दनिया, वाव, बहुत ही जबरदस्त, कलर इसका आ रहा है, सिर्फ 30 सेकेंड इसको मैं ढगूंगी, ताकि हमारी हरी मिर्चे और हरे धनिये का टेस्ट है, वो हमारी कढ़ाई में आ जाए, और फिर हम इसको सर्व करेंगे, 30 सेकेंड सो गए हैं, और हमारी एरानी कढ़ाई रेड़ी है, आप इसको नान के साथ, तंदूर की रोटी के साथ, या वैसे चपाती के साथ सर्व कर सकते हैं, इजिली घर में तयार हो जाती है, बहुत ही कम मसालों से, और बहुत ही टेस्टी, अमेजिंग इसका टेस्ट हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दौाओं में याद रखिएगा, अपना से याद रखिएगा, अल्ला हाफिज